Welcome to Gopal study point. Friends, आप सभी का आपके अपने चैनल गोपाल स्टडी पॉइंट में हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में लेकर आए हैं पर्यावरण अध्ययन की पेडागोजी के महत्वपूर्ण टॉपिक सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का, Continuous and comprehensive Evaluation के पार्ट नंबर वन का। और इस टॉपिक से हमने जितने भी पॉसिबल क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सभी क्वेश्चनों पर हम इस वीडियो में और नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे, जो कि आपकी आगामी परीक्षा CTET exam, UP TET exam, सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा, D triple S B, K V S, N V S सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और फ्रेंड्स, इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले आपको मूल्यांकन के विषय में एक ब्रीफ आइडिया देना चाहूँगा कि मूल्यांकन क्या होता है। मूल्यांकन यानी कि एवोल्यूशन। मूल्यांकन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा अधिगम परिस्थितियों तथा सीखने के अनुभवों के लिए प्रयुक्त की जाने वाली समस्त विधियों और प्रविधियों की उपयोगिता की जांच की जाती है, मूल्यांकन कहते हैं। फ्रेंड्स, इस टॉपिक में हम सतत एवं व्यापक मूल्यांकन के विषय में पढ़ेंगे और इसके ऊपर जितने भी संभव क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सभी क्वेश्चनों को डिस्कस करेंगे। और फ्रेंड्स, इससे पहले कि यदि वीडियो आपने नहीं देखे हैं अभी तक तो आप अपनी स्क्रीन को टच करके टॉप राइट कॉर्नर पर एक आई का बटन दिखाई देगा, वहाँ पर प्रेस करके आप मेरे सभी वीडियो को देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब का बटन वीडियो के ठीक नीचे दिया है, जैसे ही आप सब्सक्राइब का बटन प्रेस करते हैं तो एक घंटे का निशान बन के आएगा, उसको भी आपको प्रेस करना है, सो that आने वाले वीडियो की जो सूचना है, जो अपडेट्स हैं, जो भी वीडियो अपलोड की जाती है उसकी सूचना आपको सबसे पहले पहुंचेगी, वो भी बिना किसी सर्च किए हुए। और फ्रेंड्स, मैं आपको एक विश्वास दिलाना चाहता हूं कि यदि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको निश्चित ही मदद मिलेगी, क्योंकि इस चैनल पर हमने सब कुछ कंप्लीट अकॉर्डिंग टू सिलेबस डाला हुआ है, जो कि आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं विदाउट वेस्टिंग ऑफ टाइम। तो हमारा टॉपिक है आज का सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, Continuous and comprehensive Evaluation का। तो क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। क्वेश्चन नंबर वन है, रचनात्मक मूल्यांकन में फीडबैक एवं स्वयं मॉनिटरिंग दोनों तत्व शामिल होते हैं, यह कथन किस विद्वान का है? तो हमें बताना है कि यह स्टेटमेंट किस विद्वान ने दिया था।
तो ये दिया था सैंडलर महोदय जी ने, और सैंडलर महोदय जी का मानना था कि मूल्यांकन में फीडबैक व मॉनिटरिंग दोनों तत्व शामिल होते हैं, इनके बिना सार्थक मूल्यांकन की परिकल्पना नहीं की जा सकती है। तो इस प्रकार से इसका क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर वन। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है आप भी इन ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को स्वयं से अटेम्प्ट कीजिए और पता कीजिए कि आप कितना स्कोर कर रहे हैं, आपकी तैयारी किस लेवल तक पहुंच, पहुंची हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, रचनात्मक मूल्यांकन को कहा जाता है। रचनात्मक मूल्यांकन को और दूसरे किस नाम से पुकारा जाता है वो हमें बताना है। तो रचनात्मक मूल्यांकन को बोला जाता है रूपात-, रूपात्मक मूल्यांकन। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब कोई बच्चा अपनी असफलताओं का कारण ढूंढता है तो निम्नलिखित में से किस मूल्यांकन का सहारा लेता है? तो वह कौन सा मूल्यांकन है जिसका वह सहारा लेता है जब वह अपनी असफलताओं का कारण ढूंढता है? तो इसके विषय में बताना चाहूँगा फ्रेंड्स कि जब कोई भी बच्चा असफल हो जाता है तो वह निदानात्मक मूल्यांकन के अंतर्गत अपनी असफलताओं को खोजने का प्रयास करता है ताकि उन कारणों को समझकर उसका सार्थक व उचित निदान कर सके। तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर फोर, निदानात्मक मूल्यांकन। नेक्स्ट क्वेश्चन, आकलन का एक विशिष्ट संकेतक माना जाता है। तो आकलन का एक विशिष्ट संकेतक किसे माना जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है फ्रेंड्स प्रयोग को, एक्सपेरिमेंट को। नेक्स्ट क्वेश्चन, बच्चे की उपलब्धि को किस प्रकार दर्शाया जाना चाहिए? तो बच्चे की जो उपलब्धि होती है, जो उसकी एक प्रोग्रेस है, उसको किस प्रकार से दर्शाया जाना चाहिए? शैक्षणिक ज्ञान के द्वारा, व्यवहारिक कुशलता के द्वारा, या उपरोक्त दोनों के द्वारा, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर है वह फ्रेंड्स उपरोक्त दोनों, यानी कि शैक्षणिक ज्ञान का द्वारा भी और व्यवहारिक कुशलता के द्वारा भी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? यानी कि फॉल्स स्टेटमेंट को हमें का हमें पता करना है। तो फ्रेंड्स मैं इसके विषय में बताना चाहूँगा कि इसमें जो स्टेटमेंट दिया है ऑप्शन नंबर थर्ड में कि प्राथमिक स्तर पर आकलन हेतु परियोजना कार्य व क्षेत्र भ्रमण प्रभावी उपकरण नहीं माने जाते हैं, ये करेक्ट नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिगम एक ब्लैंक दिया है प्रक्रिया है, यानी कि किस प्रकार की एक प्रक्रिया है। तो इससे पहले भी हमने फ्रेंड्स इसके विषय में पढ़ा हुआ है कि जो अधिगम होता है वो एक Continuous यानी कि निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होती है, यानी कि सतत प्रक्रिया होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सत्य है? कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है वो हमें बताना है। तो फ्रेंड्स मैं इसका राइट आंसर पढ़ता हूँ। इसका राइट आंसर है आपका option number four A B C, यानी कि ए सही है, मूल्यांकन एक बार के कार्यक्रम के बजाय एक निरंतर प्रक्रिया है, करेक्ट है।
बी भी करेक्ट है, सतत और व्यापक मूल्यांकन का अर्थ छात्रों के विद्यालय आधारित मूल्यांकन की प्रणाली से संबंधित है। और सी भी हमारा करेक्ट है, विश्लेषण और मूल्यांकन के समय शिक्षार्थियों के वर्गीकरण से बचना चाहिए। तो इस तरह से हमारे A B C question number eight के सभी ऑप्शंस करेक्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल्यांकनकर्ता और छात्र के मध्य प्रत्यक्ष संपर्क स्थापित करने का जरिया है। क्या जरिया है, क्या मीडियम है जिसके द्वारा मूल्यांकनकर्ता और छात्र के मध्य में एक डायरेक्ट संपर्क कॉन्टैक्ट स्थापित हो जाता है? तो वह है फ्रेंड्स आपका साक्षात्कार यानी कि इंटरव्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, इनकरेक्ट है यानी कि फॉल्स स्टेटमेंट है? तो वह है फ्रेंड्स शिक्षार्थी के व्यवहार में होने वाले परिवर्तन की जानकारी अभिलेखों द्वारा नहीं लिया जा सकता है। ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट नहीं है यानी कि फॉल्स स्टेटमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यापक और सतत मूल्यांकन हेतु कौन महत्वपूर्ण नहीं है? कौन सी चीज़ महत्वपूर्ण नहीं है comprehensive continuous comprehensive evaluation में? तो इसका जो राइट आंसर है वह है फ्रेंड्स आपका सतत मूल्यांकन अध्यापक को प्रभावीकारी कार्य नीतियों को आयोजित करने में विशेष सहायता नहीं मिलती है। ऑप्शन नंबर फोर इसका जो कि महत्वपूर्ण नहीं है सतत और व्यापक मूल्यांकन के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन मूल्यांकन की विशेषता नहीं है? क्या विशेषता नहीं है मूल्यांकन की, तो वो हमें बतानी है। तो इसमें आपका है कि यह कार्य पूरा करने के बाद किया जाता है, जबकि ये कार्य करने के साथ में ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल्यांकन निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है और यह शिक्षार्थी की औपचारिक शैक्षिक उपलब्धि की अपेक्षा अधिक है। यह कथन किसका है? यह कथन किसका है कि मूल्यांकन निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है? तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वह है आपका एम पी मुफात, जो कि ऑप्शन नंबर थर्ड इसका करेक्ट है। थर्टीन का ऑप्शन नंबर थर्ड। नेक्स्ट है दैनंदिनी परख की आवश्यकता होती है। दैनंदिनी परख की किसके लिए आवश्यकता होती है या क्या करने के लिए आवश्यकता होती है? तो ये है फ्रेंड्स इसका आंसर आपका छात्र की कमजोरी को दूर करने के लिए, जो कि ऑप्शन नंबर वन इसका करेक्ट है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन मूल्यांकन प्रक्रिया का आवश्यक अंग नहीं है? कौन सा मूल्यांकन प्रक्रिया का आवश्यक अंग नहीं है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर मैं आपको पढ़ देता हूं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर फोर, ये सभी शैक्षिक उद्देश्य, सीखने के अनुभव और व्यवहारिक परिवर्तन। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल्यांकन किस प्रकार से शिक्षक के लिए उपयोगी है, यानी कि किस प्रकार से एक शिक्षक के लिए मूल्यांकन उपयोगी होता है, यह हमें बताना है। तो सिक्सटीन का राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर फोर, उपरोक्त सभी, यानी कि यह क्रिया अनुसंधानों के लिए नए रास्ते खोलती है।
दूसरा, शिक्षक अपने शिक्षार्थियों को विभिन्न श्रेणियों में वर्गीकृत कर सकता है। तीसरा, शिक्षक अपने शिक्षार्थी को तुरंत पृष्ठ पोषण देता है। ये तीनों ऑप्शन करेक्ट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन अभिलेख शिक्षार्थी की योग्यता, रुचि, क्षमताओं एवं प्रतिक्रियाओं की जांच करने हेतु रखा जाता है? तो कौन सा अभिलेख शिक्षार्थी की योग्यता की जांच, रुचि, क्षमता और प्रक्रियाओं की जांच करने हेतु रखा जाता है? तो ये है फ्रेंड्स आपका संचयी अभिलेख, जो कि ऑप्शन नंबर फोर इसका करेक्ट है। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक शिक्षण यूनिट के मूल्यांकन का प्राथमिक उद्देश्य होता है। क्या उद्देश्य होता है शिक्षण यूनिट के मूल्यांकन का जो प्राइमरी पर्पज है? तो वह होता है फ्रेंड्स आपका विभिन्न शिक्षण उद्देश्यों की प्राप्ति की स्थिति से अवगत होना। ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयोगात्मक परीक्षाएं आयोजित करने का मुख्य उद्देश्य है। जो प्रैक्टिकल एग्जामिनेशंस होती हैं उसका जो मेन पर्पज है वो क्या है वो हमें बताना है। तो ये है फ्रेंड्स आपका अवलोकन और यथार्थता की कार्यकुशलता की जांच करना। ऑप्शन नंबर टू इसका करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूल्यांकन सहायक है। मूल्यांकन किसमें सहायक होता है? तो मूल्यांकन सहायक होता है संचयी अभिलेख तैयार करने में, अधिगम उद्देश्य की प्राप्ति में और शिक्षक के व्यवहार में सुधार लाने में। तो इस तरह से ऑप्शन नंबर जो फोर है वो करेक्ट है। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमने ट्वेंटी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को क्वेश्चंस के ऊपर इस वीडियो में डिस्कस किया है और आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। और यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इसको शेयर कीजिए सो that उनको भी इस वीडियो से सहायता मिल सके। और फ्रेंड्स आगामी जो वीडियो होगी वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने जा रही है, इसलिए आप किसी भी वीडियो को न मिस कीजिए। और मिस न करने के लिए उसके लिए आपको सिंपली करना है इस चैनल को सब्सक्राइब। यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के ठीक नीचे एक सब्सक्राइब का लाल बटन दिखाई देगा, सिंपली उसको प्रेस करना है। जैसे आप प्रेस करेंगे घंटे का निशान भी बन के आएगा, उसको भी प्रेस करना है सो that आने वाली जो वीडियो की जो सूचना है उसका जो मैसेज है वो आपके पास पहुंचेगा बिना किसी सर्च के। और फ्रेंड्स इस चैनल को सब्सक्राइब करना एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, इसमें कोई भी आपका चार्ज नहीं कटता है। ये आपके लिए, आपकी सफलता के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण सिद्ध होने जा रहा है। तो फ्रेंड्स आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और इससे आने वाली जो वीडियो हैं उन सभी को आप पूरा देखें सो that आपका कोई भी पॉइंट्स न मिस हो और आने वाली जो वीडियो हैं उसकी सूचना भी आपको बराबर मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो और इसी शुभकामना के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।